Hello guys, welcome to theCARSHOW. आज आपके सामने है all new 2022 Tata Tiago. Tata Tiago 2022 का प्राइस स्टार्ट होता है 5.38 लाख रुपीस से और जाता है 7.80 लाख रुपीस तक। वेरिएंट्स की बात करें तो काफ़ी सारे वेरिएंट्स आपको यहाँ पे Tata Tiago के अंदर ऑफर किए जाते हैं, जो कि हैं X E, X T limited edition, X T option, X T, X Z और एक्स जेड प्लस। बाकी इस पर्टिकुलर कार की अगर बात करते हैं तो ये हमारा है मिडल वेरिएंट जो कि है xt option. इस कार के अंदर आपको यहाँ पे काफ़ी सारे बेसिक फीचर्स ऑफर किए जाते हैं जो कि मैं आपको यहाँ पे वीडियो के अंदर दिखाने वाला हूँ। प्राइसिंग से स्टार्ट करते हैं तो यहाँ पर आपको इस पर्टिकुलर वेरिएंट का एक्सशोरूम प्राइस पड़ेगा 5.80 lakh rupees. And fuel options की अगर बात करते हैं तो दो फ्यूल ऑप्शंस के साथ आपको ये कार मिल जाती है जो कि है पेट्रोल और सीएनजी। इंजन की बात करें तो यहाँ पर आपको इस पर्टिकुलर पेट्रोल वैल्यू में ऑफर किया जाता है 1.2 लीटर का 3 सिलेंडर पेट्रोल इंजन जो कि प्रोड्यूस करता है 85 पीएस की पावर और 113 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क और इसकी ए आर ए आई क्लेम माइलेज है 23.84 kilometres per litre and 5 speed manual के साथ साथ 5 स्पीड AMT gear box का ऑप्शन भी आपको यहाँ पे इस इंजन के साथ मिल जाता है हायर वेरिएंट्स में। एंड सीएनजी के अंदर भी यही सेम इंजन है बट पावर फिगर्स उसमें काफ़ी कम है। और अब मैं आपको बताना चाहूँगा कि कार के लिए एक बहुत ही बढ़िया कार परफ्यूम के बारे में जो कि है इन्वॉल्व वन का स्प्लैश कार परफ्यूम। जैसे कि अभी समर चल रही है एंड सभी की कार ज़्यादातर धूप में खड़ी रहती है, तो मैं आपको ये 101% रिकमेंड करूंगा क्योंकि इसकी वजह से आपको कार के अंदर एक बहुत ही ठंडी ठंडी सी फ्रेग्रेंस मिलने वाली है जो कि आपको इन समर्स के अंदर बहुत ही ज़्यादा प्लेजेंट फील करवाएंगे जब भी आप कार में बैठेंगे। तो ज़रूर से जाकर इसे बाय करें, लिंक आपको इसका नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए अब बात कर लेते हैं कार के फ्रंट प्रोफाइल के बारे में। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में इसकी फ्रंट ग्रिल मिल जाती है जिसके सेंटर में आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है इसका Tata का लोगो। उसके नीचे आपको यहाँ पे एक क्रोम स्ट्रिप दी जाती है जो कि मर्ज हो जाती है जाकर सीधा इसकी हेडलैम्प से। हेडलैम्प्स की अगर बात करते हैं तो यहाँ पर आपको इसमें हेलोजन बेस्ड हेडलैम्प्स ऑफर किए जाते हैं जो कि आते हैं साइड टर्न इंडिकेटर के साथ। फॉग लाइट का ऑप्शन आपको यहाँ पे इस वेरिएंट के अंदर देखने को नहीं मिलेगा बट एज एन नेसेसरी आप इसे लगवा सकते हैं। बाकी कुछ ऐसा आपको कंप्लीट लुक मिल जाता है कार का फ्रंट एंड से। और अभी आप इस कार का व्हाइट कलर देख रहे हैं एंड इसके अलावा आपको 5 और डिफरेंट कलर ऑप्शंस भी इस कार में मिल जाते हैं। चलिए अब बढ़ते हैं कार के साइड प्रोफाइल की तरफ एंड देखते हैं कि आपको साइड में और क्या क्या इस कार में ऑफर किया जाता है। तो इस कार के साइड प्रोफाइल में आते ही आपको यहाँ देखने को मिल जाता है इसके 14 इंचेस के स्टील व्हील्स जो कि आते हैं फुल व्हील कवर के साथ। एंड इनमें टायर प्रोफाइल की बात करें तो आपको यहाँ पे इसमें मिल जाती है 175, 65 R fourteen and Bridgestone brand के टायर्स यहाँ पे यूज़ किए गए हैं। फ्रंट में आपको यहाँ पे दो डिस्क ब्रेक्स मिल जाती हैं, पीछे की साइड पर आपको ड्रम ब्रेक्स ही दी गई हैं।
अब बढ़ते हैं इसके ओवरवीएम्स की तरफ। तो यहाँ पर आपको इसके ऊपर साइड टर्न इंडिकेटर देखने को मिलता है एंड ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में आपको यहाँ पर इसका पूरा का पूरा ओवरवीएम दिया गया, जो कि काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लग रहा है। डोर हैंडल्स आपको यहाँ इसमें बॉडी कलर ही मिलता है एंड कोई भी क्रोम लाइनिंग वगैरह आपको यहाँ इस वेरिएंट के अंदर नहीं मिलती है। एंड ओवरऑल कुछ ऐसा आपको कंप्लीट लुक मिल जाता है कार का साइड प्रोफाइल से। बैक की अगर बात करते हैं तो कार के बैक प्रोफाइल में आती है आपको यहाँ पे सबसे पहले देखने को मिलती है इसकी टेल लैंप्स, जो कि आती हैं हेलोजन बल्ब के साथ। इसी के अंदर आपको यहाँ पे इसमें side turn indicator and reverse parking light भी मिल जाती है। उसके बाद टेल गेट के सेंटर पे आप यहाँ पे देख सकते हैं इसका Tata का लोगो, नीचे आपको उसके दी गई है Tiago की बैजिंग एंड ऊपर आप देख सकते हैं डीलरशिप का नंबर जहाँ पे कि मैं अभी खड़ा हूँ। एंड यहाँ पर आपको इस कार के ऊपर best deals and quickest deliveries offer की जाती हैं। बाकी कोई भी रियर वाइपर वॉश डिफॉगर आपको यहाँ नहीं मिलेगा वाला, वोकल फॉर लोकल की आपको यहाँ बैजिंग इसमें मिल जाती है। स्पॉयलर्स आप देख सकते हैं ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में दोनों साइड्स पर आपको थोड़े थोड़े दिए गए हैं। बाकी ब्रेक लाइट आपको यहाँ इसमें मिल जाती है। बाकी ओवरऑल कुछ ऐसी आपको कार देखने को मिलती है बैक एंड से। नीचे आपको यहाँ पे दो पार्किंग सेंसर्स इसके ऊपर ऑफर किए जाते हैं और कोई भी आपको यहाँ पे रिवर्स पार्किंग कैमरा इस पर्टिकुलर वेरिएंट के अंदर नहीं मिलता। नंबर प्लेट लाइट्स आपको यहाँ पे इसमें एलईडी में मिल जाती हैं। बाकी रूफ की अगर बात करते हैं तो रूफ आपको यहाँ पे पूरी की पूरी इस कार में प्लेन दी गई है, सिर्फ आगे की तरफ आपको यहाँ पे एक नॉर्मल टाइप का एंटीना इसमें दिया जाता है। और अब चलते हैं कार के अंदर एंड चेक करते हैं इसके इंटीरियर्स को। तो ये है गाइस इस कार का ड्राइवर साइड डोर, जो कि आपको मिल जाता है इसमें ड्यूअल टोन फिनिश में, जो कि है ब्लैक एंड बेज। एंड इसके ऊपर आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपको सबसे पहले देखने को मिलता है पावर विंडो के स्विचेस, पीछे आपको दी गई है इसमें कुछ स्टोरेज स्पेस और यहाँ पे आप नीचे उसके देख सकते हैं इसमें और स्टोरेज स्पेस मिल जाती है। कुशनिंग आपको यहाँ पे इसके ऊपर देखने को नहीं मिलेगी। स्पीकर्स आपको यहाँ पे इस वेरिएंट के अंदर दिए जाते हैं और यहाँ से आप इस कार के ओवरवीएम्स को एडजस्ट कर सकते हैं। बाकी डोर ओपनिंग की अगर बात करते हैं तो इस कार के डोर्स काफ़ी वाइड ओपन हो जाते हैं, कार के अंदर एंटर एग्जिट करने में आपको यहाँ पे बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आने वाली है। अंदर आती है आपको यहाँ देखने को मिलती है मैनुअल एडजस्टमेंट के साथ इसकी ड्राइवर साइड सीट एंड कुछ ऐसा आपको मिल जाएगा फर्स्ट लुक इसके डैशबोर्ड का।
और अब कीज़ की बात करें तो यहाँ पर आपको इस कार के अंदर कुछ इस तरह की कीज़ ऑफर की जाती है, जो कि आती है लॉक, अनलॉक और हेडलैम्प को ऑन या ऑफ करने के ऑप्शन के साथ। फ्लिप कीज़ आपको यहाँ पर एक मिलती है और दूसरी आपको बिल्कुल नॉर्मल कीज़ कार में दी गई है। चलिए अब कर लेते हैं कार का इग्निशन ऑन। आपको यहाँ पे इसमें मिलता है की को इंसर्ट करने का एरिया एंड अगर बात करते हैं इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की तो ये आपको इस कार में पूरा मिल जाता है डिजिटल। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपको सेंटर में मिल जाता है स्पीडोमीटर, राइट में आपको उस, <clears throat> उसके दिया गया इंजन टेम्परेचर मीटर और फ्यूल मीटर, लेफ्ट में आपको मिल जाता है आरपी मीटर एंड बाकी हमारी स्क्रीन पे आपको यहाँ स्पीडोमीटर के नीचे पूरी इसमें देखने को मिल जाती है। बाकी अगर बात करते हैं स्टीयरिंग व्हील की तो यहाँ पर आपको इस कार में कुछ इस तरह का स्टीयरिंग व्हील दिया जाता है जो कि है डी कट एंड काफ़ी अच्छी फिनिशिंग के साथ ही आपको ऑफर किया जाता है। पियानो ब्लैक इंसर्ट भी आपको यहाँ पर इसके ऊपर दिए गए हैं। यहाँ आपको इसमें मिल जाता है मीडिया एंड टेलीफोनी कंट्रोल्स, पीछे आपको यहाँ मिल जाता है हेडलैम्प के लिए टॉगल, साथ ही आपको मिलता है हेडलाइट लेवलर भी और इस साइड पर आपको मिल जाता है वाइपर के लिए टॉगल। यहाँ पर आपको एक एसी वेंट दिया गया जो कि आता है पियानो ब्लैक सराउंडिंग्स के साथ। नीचे आपको यहाँ पे इसमें मिल जाती है कुछ स्टोरेज स्पेस। बाकी स्टीयरिंग व्हील के अगर एडजस्टमेंट की बात करते हैं तो इसे आप यहाँ पर टिल्ट वे में ही सिर्फ एडजस्ट कर पाएंगे, टेलीस्कोपिक ऑप्शन आपको यहाँ इस पर देखने को नहीं मिलता है।
एंड कुछ ऐसा आपको कंप्लीट लेआउट देखने को मिल जाता है इसके डैशबोर्ड का, जो कि काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लग रहा है। सेंटर में आपको दो एसी वेंट्स दिए गए जिसके बीच में मिल जाता है हज़ार लाइट का स्विच। साथ ही आपको यहाँ पे क्रोम इंसर्ट्स भी देखने को मिलता है। नीचे आपको दिया गया एक टू डन का म्यूजिक सिस्टम जो कि है हारमन की तरफ से। एंड इसके अंदर आपको यहाँ पे A M, F M, U S B और ब्लूटूथ का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। बाकी इसके अपर वेरिएंट के अंदर एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कारप्ले भी आपको दिया गया है। फिर आपको इसके नीचे मिल जाते हैं AC controls and manual AC controls ही आपको यहाँ इस वेरिएंट के अंदर ऑफर किए जाते हैं। यहाँ से आप इसे एसी को ऑन या ऑफ कर पाएंगे। फिर आपको मिलता है एक यूएसबी का पोर्ट, साथ ही दिया गया एक ट्वेल्व वाट्स का पावर सॉकेट। फिर आपको मिल जाती है कुछ स्टोरेज स्पेस, जहाँ पर कि मैंने अभी फिलहाल रखा हुआ है इन्वॉल्व वन का स्प्लैश का परफ्यूम। एंड पूरी कार के अंदर ना इसकी फ्रेग्रेंस ऑलरेडी फैल चुकी है। बाकी ऊपर की साइड पर आपको यहाँ पे फ्रेग्रेंस कंट्रोल लिड भी इसमें मिल जाता है, ताकि आप इसमें फ्रेग्रेंस को भी कम या ज़्यादा कर सकें। बाकी लिंक आपको इसका नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ज़रूर से जाकर बाय करें एंड इसे भी अपनी कार के अंदर मेरी तरह लगा लें। फिर आपको इसमें मिल जाता है फाइव स्पीड का मैनुअल गियर बॉक्स, जिसमें कि रिवर्स गियर लगाती है आपको कुछ इस तरह का रिवर्स पार्किंग सेंसर्स का डिस्प्ले देखने को मिलेगा। साथ ही आपको रिवर्स पार्किंग सेंसर्स की साउंड भी मिल जाती है। <clears throat> बाकी गियर चेंज इंडिकेटर भी यहाँ पे आपको इस कार में दिया गया है। उसके बाद आपको मिल जाती है हैंड ब्रेक। हैंड ब्रेक के साथ आपको दिए गए दो बॉटल होल्डर्स, पीछे आपको दी गई कुछ स्टोरेज स्पेस। यहाँ पे आपको एक बड़ी सारी स्टोरेज स्पेस इसमें मिल जाती है। सेंटर में आपको यहाँ पे कोई भी आर्मरेस्ट वगैरह इस पे देखने को नहीं मिलेगा। सीट्स की अगर बात करते हैं तो यहाँ पर आपको इस कार के अंदर कुछ इस तरह की ट्राई एरो डिजाइन में पूरी की पूरी ब्लैक कलर में फैब्रिक सीट्स ऑफर की जाती है। इस वेरिएंट के अंदर काफ़ी अच्छी कुशनिंग के साथ ये सीट्स आपको यहाँ पे इसमें दी जाती है एंड कंफर्ट वाइज भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। सेफ्टी की अगर बात करते हैं तो यहाँ पर आपके इस कार में dual air bags, A B S E B D as standard offer किए जाते हैं। बाकी ग्लोबल एनकैप टेस्ट के अंदर इस कार ने फोर स्टार स्कोर किए थे आउट ऑफ फाइव स्टार्स, जो कि काफ़ी अच्छा स्कोर है। एंड इस सेगमेंट के अंदर इस कार के अलावा और किसी भी कार के फोर स्टार्स नहीं आए हैं। इसके ऊपर जो आती है पंच, उसने भी फाइव स्टार स्कोर किया एंड उसके ऊपर जो सेगमेंट में आती है वो है एल्ट्रोस, उसने भी पूरे फाइव स्टार स्कोर किया एंड उसके बाद आ जाती है आपको सभी को पता नेक्सॉन, नेक्सॉन ने भी पूरे फाइव स्टार्स ही स्कोर किया है। यहाँ पे आपको इसमें फोर मिलता है, जो कि एक बहुत ही बढ़िया स्कोर है। बाकी नीचे आपको मिल जाता है इसमें ग्लव बॉक्स, जो कि आता है डिसेंट स्पेस के साथ। ऊपर भी आपको यहाँ पे इसमें स्टोरेज स्पेस दी जाती है। कूलिंग का फंक्शन आपको इसमें नहीं देखने को मिलेगा। यहाँ आपको मिल जाता है सनशेड के अंदर कुछ भी नहीं, सेंटर में आपको दिया गया है manual I R V M, day night वाला आपके यहाँ पर इसमें फीचर मिल जाता है। और इस साइड पर आपको यहाँ पर इसमें मिलता है एक टिकट होल्डर। बाकी यहाँ पे आपको इसमें दिया गया ब्लूटूथ माइक। एंड वारंटी की अगर बात करते हैं तो यहाँ पर आपको इस कार के अंदर two years and seventy five thousand kilometres की वारंटी एज स्टैंडर्ड मिलती है, जिसकी आप एक्सटेंड भी करवा सकते हैं। और एक्सटीरियर बॉडी कलर ऑप्शंस की अगर बात करते हैं तो वो अब आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं।
चलिए अब चल लेते हैं कार की बैक सीट में एंड चलकर चेक कर लेते हैं इस कार का बैक सीट कंफर्ट। तो ये गाइस इस कार का बैक डोर जो कि आपको मिल जाता है सेम फ्रंट डोर की तरह ही dual tone black and beige colour combination के साथ। यहाँ पर भी आपको मिल जाएगा पावर विंडो का स्विच, पीछे आपको दी गई है इसमें कुछ स्टोरेज स्पेस, नीचे आपको यहाँ पे और स्टोरेज स्पेस भी मिल जाती है। ऊपर आपको यहाँ door handle matte black finish में दिया गया है। बाकी इस कार का बैक डोर भी काफ़ी वाइड ओपन हो जाता है, तो कार के अंदर बैक सीट पे भी एंटर करने में आपको यहाँ पे दिक्कत नहीं आने वाली है। अंदर आती है आपको यहाँ देखने को मिलते हैं दो फिक्स टाइप के हेडरेस्ट, आर्मरेस्ट आपको यहाँ Tiago के किसी भी वेरिएंट के अंदर देखने को नहीं मिलता है। एंड ओवरऑल डिसेंट स्पेसिंग आपको यहाँ पे इसकी बैक सीट में मिल जाती है। डैशबोर्ड लेआउट आपको यहाँ पे कार के अंदर बैठ के कुछ ऐसा लगने वाला है जो कि डिसेंट है इस प्राइस पॉइंट को देखते हुए। बाकी नीचे आपको यहाँ पे कोई भी एसी वेंट्स वगैरह इस कार के अंदर ऑफर नहीं किए जाते हैं। थोड़ा सा आपको यहाँ पे सेंटर में हम भी इसमें देखने को मिलेगा, ऊपर आपको यहाँ पे एक लाइट भी इसमें दी जाती है। बाकी अगर बात करते हैं इसके स्पेस की, तो गाइस मेरी हाइट सिक्स फीट है एंड ये जो फ्रंट सीट है वो मेरे नॉर्मल सिटिंग पोजीशन के हिसाब से सेट है। और उसके बाद मेरे को यहाँ पे बिल्कुल भी नी रूम नहीं मिल पा रहा है, मतलब मेरे पैर आगे की तरफ पूरे इसमें टच हो रहे हैं। लेग रूम यहाँ पे अच्छा खासा मिल रहा है और हेड रूम यहाँ पे डिसेंट सही मिल रहा है। तो मैं आपको यहाँ पे रिकमेंड करूँगा कि आप Tata पंच के लिए जाएँ अगर आपकी हाइट फाइव एट से ज़्यादा है, मतलब फाइव एट से कम है तो आप यहाँ पे आराम से बैठ पाएंगे। बाकी अब चल लेते हैं कार के बाहर एंड चलकर चेक कर लेते हैं इस कार का बूट एरिया। इस कार के टेल गेट को ओपन करने के लिए आपको यहाँ पे इस पे दो ऑप्शंस मिल जाते हैं। पहला आपको ड्राइवर साइड के नीचे एक ऑप्शन दिया गया, दूसरा आप यहाँ पे की को भी इंसर्ट करके इसका टेल गेट ओपन कर पाएंगे। बाकी मैं इसे ऑलरेडी ओपन कर चुका हूँ। अब अगर बात करते हैं इसके बूट की, तो यहाँ पर आपके इस कार के अंदर टोटल 242 लीटर्स का बूट स्पेस ऑफर किया जाता है। पार्सल ट्रे आपको यहाँ पे इस वेरिएंट के अंदर देखने को नहीं मिलेगी, कोई भी बूट लाइट भी आपको यहाँ पे यहाँ पे नहीं मिलती है। और इन सीट्स को आप यहाँ पे पूरा का पूरा फोल्ड कर सकते हैं अगर आप चाहते हैं अपना बूट एरिया इंक्रीज करना। बाकी इसके नीचे आपको यहाँ पे इसका मिल जाता है स्पेयर व्हील और साथ ही इसकी टूल किट भी, एंड सेम साइज़ का ये आपको यहाँ पे इसमें ऑफर किया गया है। बाकी अब बंद कर देते हैं इसके टेल गेट को एंड बात कर लेते हैं इस कार के प्राइस की। तो गाइस इस particular car Tata Tiago 1.2 petrol XT option का एक्स शोरूम प्राइस है 5.80 लाख रुपीस एंड ये ऑन रोड आपको चंडीगढ़ में पड़ेगी 6.45 लाख रुपीस की। तो गाइस आपको ये कार कैसी लगी मेरे को नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, और अगर आप इस कार का कोई और वेरिएंट कंसिडर कर रहे हैं तो आपको उसका लिंक मिल जाएगा नीचे डिस्क्रिप्शन में, और साथ ही नीचे डिस्क्रिप्शन में ही आपको लिंक दिया गया है इन्वॉल्व वन के स्प्लैश कार परफ्यूम का, जिसे कि आप जाकर ज़रूर से बाय करें। And the car show coupon code use करने पर आपको इसके एंड इन्वॉल्व की कंप्लीट रेंज के ऊपर फ्लैट टेन परसेंट का इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। तो यही थी guys complete video. I hope you all enjoyed this video. Please share it with your friends and family, and if you like this video please do hit the like button and also subscribe to my YouTube channel. Thank you.